नमस्ते, मेरा नाम है नूतन, आप देख रहे हैं ThePrint. जिस समय मैं आपसे बात कर रही हूँ उसी समय दिल्ली के शाहीन बाग इलाके में अतिक्रमण किए हुए जगह पर बुलडोजर चल रहा है। जहांगीरपुरी के बाद अब शाहीन बाग में बुलडोजर चल रहा है। बीते कुछ दिनों से हमने सोशल मीडिया पर बीजेपी के लेटर पैड पर लिखी हुई कुछ चिट्ठियां देखी, जिसे लिखा था दिल्ली BJP के अध्यक्ष आदेश गुप्ता जी ने। इन चिट्ठियों में बुलडोजर चलवाने को लेकर, लाउडस्पीकर हटवाने को लेकर और दिल्ली के 40 गांवों के नाम बदलवाने को लेकर गुजारिश की गई थी केजरीवाल जी से। आज हमारे साथ आदेश गुप्ता जी मौजूद हैं। सर, पहला सवाल यही रहेगा कि जहांगीरपुरी के बाद अब शाहीन बाग में बुलडोजर चल रहा है। लोग ऐसे आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी जानबूझकर समुदाय विशेष को टारगेट कर रही है।
देखिए, बिल्कुल गलत है। जहांगीरपुरी में भी जब बुलडोज़र चला था तो वो भी उस महीने की सत, सातवीं कार्रवाई थी उस साल की, यानी अप्रैल, जनवरी से लेकर अप्रैल तक। और आज जिस तरह शाहीन बाग में जो बुलडोज़र चला, वो भी अप्रैल महीने के पूरे और मई महीने में 40 जगह कार्रवाई हुई है। दिल्ली में कोई भी इलाका हो, चाहे वो करोल बाग हो, रिठाला हो, रोहिणी हो, मदनपुर खादर हो, बदरपुर हो, हर जगह जहां जहां अतिक्रमण है इस काम को निगम के द्वारा किया जा रहा है। लेकिन दुर्भाग्य इस देश में यह है कि जब अतिक्रमण किया जाता है तो वो धर्मनिरपेक्ष होता है, लेकिन जब उस पर कार्रवाई होती है तो वो सांप्रदायिक हो जाता है। मेरा मानना है जब कोई सड़क या पटरी को घेरता है तो उसको किसी धर्म के साथ नहीं जोड़ा जाना चाहिए। अगर जो लोग उसको धर्म के साथ जोड़कर देखते हैं, इसका सीधा अर्थ है कि वोट बैंक की राजनीति कर रहे हैं वो लोग। अगर नगर निगम इस तरह की कार्रवाई कर रहा है और उसके खिलाफ आकर इस कार्रवाई के आके वो बाधा बन रहे हैं, आकर बुलडोजर के सामने लेट लेट रहे हैं, मुझे लगता है कि आने वाले वक्त में जनता भी उनको लिटाने वाली है, क्योंकि दिल्ली और देश देख रहा है कि आप क्या काम कर रहे हैं। आप अतिक्रमण जिसने किया, जिसने गलत काम किया, जो बांग्लादेशी रोहिंग्या इन्फिल्ट्रेटर्स हैं, जो इस देश के अंदर आतंक भी फैला सकते हैं, फैलाते हैं, दंगे भी कराते हैं, तो उनका कोई धर्म नहीं होता है। अगर उनके द्वारा कोई बम फोड़ा जाएगा तो बम भी जाति मजहब धर्म नहीं देखेगा, किसके ऊपर चलना किसके ऊपर नहीं चलना। इसलिए कृपा करके इसको धर्म के आधार पर मत देखिए। जो लोग इसको धर्म के चश्मे से देख रहे हैं वो अपनी राजनीति कर रहे हैं, लेकिन देश पहले है, दिल्ली पहले, राजनीति बाद में।
सर, ऐसे सवाल उठाया जा रहा है कि जो तेजी इस अतिक्रमण को हटाने में देखी गई है वो अमूमन दूसरे अतिक्रमण को हटाने में नहीं देखी जाती है। बीजेपी MCD की तरफ से?
देखिए, अतिक्रमण की कार्रवाई हमेशा होती, कई बार बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, को लोग कोर्ट में जाते हैं, आज भी गए हैं, कल उस दिन भी गए थे, लेकिन ये कार्रवाई हमेशा जारी रहती है। मैंने फिर वही कहता हूँ कि सवाल वही है कि अब इसको लोग सांप्रदायिक नाम दे रहे हैं, जबकि jahangirouri के अंदर जब हुआ तो उसमें गुप्ता जी और झा साहब का भी टूटा था। तो ये कहना गलत है। अगर आज दिल्ली में जो डिप्टी सीएम है मनीष सिसोदिया जी, जो अपने विधायकों को बुला के ये साफ कह रहे हैं, हिदायत दे रहे हैं उनको कि आप बांग्लादेशी रोहिंग्याओं को शेल्टर कीजिए, खुद सरकार इस काम में लगी है, खुद उनके ration card, Aadhaar card, voter card, उनको पेंशन देना, उनके बच्चों को एडमिशन कराने का काम सरकार कर रही है, उनके विधायक कर रहे हैं। तो इसीलिए वो इस तरह की कार्रवाई का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उनका वोट बैंक जा रहा है, उनको, उनको इस बात की तकलीफ हो रही है।
सर, रोहिंग्या और बांग्लादेशी प्रवासियों की आपने बात की, आप बोल रहे हैं आप सरकार आधार कार्ड बनवा रही है, उन्हें तमाम सुविधाएं दे रही है। जो बीजेपी की जो नीति है सी ए एन आर सी, क्या आप पार्टी के स्तर पर कोशिश कर रहे हैं कि दिल्ली में उसे लागू किया जाए?
देखिए, पहले तो मैं आपको थोड़ा करेक्ट करूं, वो प्रवासी नहीं है, वो अवैध घुसपैठिए हैं बांग्लादेशी रोहिंग्या। और दिल्ली के अंदर पिछले पाँच साल पहले एक पेट रिटिशन, पिटीशन डाली जाती है हाई कोर्ट में, आज पाँच साल हो गए दिल्ली सरकार उस पर जवाब नहीं दे रही और दिल्ली सरकार उनको बढ़ावा भी दे रही है। तो निश्चित रूप से भारत सरकार इस काम को, जिस तरह से यहाँ दिल्ली के अंदर आतंकवादी गतिविधियां बढ़ रही हैं, जिस तरह से यहाँ दंगे लोग कराने की कोशिश करें, इसमें कोई दो राय नहीं कि इसमें वही लोग शामिल हैं जो बांग्लादेशी रोहिंग्या हैं, क्योंकि उन्हें अपने देश में नहीं है, उन्हें कोई अपने देश से प्यार नहीं, वो इस देश दिल्ली के अंदर, अ, अमन चैन खराब करना चाहते हैं, दिल्ली के माहौल को बिगाड़ना चाहते हैं और इसके पीछे वो लोग हैं जो इस तरह की विभाजनकारी वोट बैंक की पॉलिटिक्स करते हैं। निश्चित रूप से आने वाले समय में भारत सरकार इस बारे में मैं जरूर उनको कहूँगा।
दिल्ली में हम देख सकते हैं सी ए एन आर सी को।
जी जी।
सर, MCD चुनाव जो है हाल ही में कॉन्फ्रेंस किया था चुनाव आयोग ने, लेकिन उसके बाद टल, टाल दिए गए। इसको लेकर कब MCD चुनाव हम देख सकते हैं और दिल्ली में बीजेपी की क्या रणनीति होगी MCD चुनावों को लेकर?
देखिए, अ, चुनाव तो चुनाव आयोग फिक्स करेगा, जब तक डिलिमिटेशन और ये सब प्रक्रियाएं होंगी उसके बाद चुनाव होना ही है। चुनाव से भारतीय जनता पार्टी हमेशा चुनाव के लिए तैयार है। सवाल है कि हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बूथ लेवल तक संगठन को मजबूत करने के लिए अभियान चला रहे हैं। दिल्ली सरकार के झूठे वादों के खिलाफ असलियत में पोल खोलने के लिए कि असली क्या काम इन्होंने किया नहीं किया। डीटीसी बसों का वादा करके वो बसें नहीं लाए, पानी का वादा किया लेकिन हर घर में टैप से नल से पानी नहीं पहुंचा। यमुना जी में डुबकी लगाने लगवाने का कहा था लेकिन यमुना साफ नहीं की।
तो जो जनता से जुड़े मुद्दे हैं, शराब के ठेके पहले कहा था आरडब्ल्यूए के साथ और महिला संगठनों से परमिशन लेके खोलेंगे, वो भी नहीं किया। तो इन सब मुद्दों को लेके हम नीचे स्तर पर एजिटेट करेंगे जनता को और असलियत बताएंगे कि केजरीवाल सरकार झूठे वादे किए जो पूरे नहीं किए, और उसके बाद ये दिल्ली की जो टैक्स पेयर का पैसा है उसको करप्शन यानी उसको इस जगह लगा रहे हैं, उसका बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं एडवर्टीजमेंट में, सिर्फ अपनी इमेज को चमकाने के लिए, ना कि दिल्ली की बेहतरी के लिए।
सर, हाल ही की बात करूं तो बग्गा की गिरफ्तारी को लेकर, जो तजिंदर पाल सिंह बग्गा हैं उनकी गिरफ्तारी को लेकर काफ़ी विवाद हुआ, तो क्या आप इस चीज़ को ऐसे देखते हैं कि ये जो स्थिति अब आप वर्सेस बीजेपी हो गई है?
देखिए, ये ये एक्चुअली में केजरीवाल की तानाशाही और तुगलकी जो प्रवृत्ति है, जो बेंट ऑफ माइंड है, वो सामने आ गया है। और इससे ये साफ जाहिर हो गया है कि केजरीवाल पंजाब पुलिस को टूल बनाकर उसका किस तरह से मिसयूज कर सकते हैं। यानी सत्ता मिल गई, जब आदमी आदमी की अगर पहचान करनी हो, कहावत है कि अगर उसकी व्यक्ति के बारे में जानना हो तो उसको आप पैसा दे के देखो, पैसे की ताकत, या उसे सत्ता की पावर की ताकत दे के देखो, तो उसका असली करेक्टर सामने आता है। और आज केजरीवाल का असली चेहरा चरित्र सामने आ गया। एक बुजुर्ग व्यक्ति जो तेजिंदर पाल सिंह बग्गा के पिताजी हैं, वो पंजाब पुलिस उनको पीटती है, उनके मुंह में कपड़ा ठूसती है। तेजिंदर पाल सिंह बग्गा को वो अरेस्ट करने के लिए बिना दिल्ली पुलिस की परमिशन और गैर कानूनी तरीके से आते, चोरों की तरह, गुंडों की तरह, और उनको पगड़ी तक पहनने का मौका नहीं दिया जाता है। ये सिर्फ और सिर्फ केजरीवाल की डिक्टेटरशिप है जो पंजाब के सुपर सीएम के रूप में एक्ट कर रहे हैं, और जिस तरह की कार्रवाई की बिल्कुल गैर कानूनी थी, इसीलिए कोर्ट ने उस बात को खारिज की है। यहाँ पर न्याय की जीत हुई है, अन्याय के खिलाफ जो उन्होंने ये षड्यंत्र रचा था उस पर न्याय की जीत हुई है।
सर, कल कोर्ट में फिर से इस पे सुनवाई होनी है, अगर गिरफ्तारी होती है या आगे बीजेपी इस चीज़ को किस तरीके से देखेगी? अगर वो केजरीवाल नहीं रुकते हैं, उसके बाद फिर से उनकी गिरफ्तारी होती है, पंजाब पुलिस आती है, उसके बाद क्या प्लान रहेगा?
देखिए, कोर्ट अदालत अपना काम कर रही है, वो न्यायालय का काम है, न्याय करेगा। भारतीय जनता पार्टी न्याय में विश्वास रखने वाली पार्टी है, न्यायालय में विश्वास रखने वाली दल है। जो कोर्ट का फैसला होगा वो हमें मंजूर होगा।
सर, दिल्ली में जो MCD चुनाव होने हैं, मनीष सिसोदिया समेत आम आदमी पार्टी के तमाम नेता ये आरोप लगाते रहे हैं कि बीजेपी उन्हें टालने की कोशिश कर रही है, क्योंकि पंजाब में जो ऐतिहासिक जीत आम आदमी पार्टी की हुई है उससे बीजेपी को ऐसा दावा किया है आप नेताओं ने, डर गई है बीजेपी कि दिल्ली में भी आम आदमी पार्टी जीत सकती है।
देखिए, उनका भ्रम है, ये टूट जाएगा आने वाले वक्त में। आ, हम MCD में चुनाव जीतने वाले हैं। आम आदमी पार्टी दूर दूर तक कहीं नहीं है। दिल्ली में लोग आम आदमी पार्टी के प्रति जो इन्होंने सात साल में वादे किए और पूरे नहीं किए, उस बात को हर व्यक्ति जान चुका है, हर नागरिक। तो आने वाले निगम चुनाव में बीजेपी जीतने वाली है।
सर, ये जो तमाम मुद्दे हैं, बुलडोज़र का मुद्दा हो, जहांगीरपुरी का और अतिक्रमण वाला मुद्दा हो, लाउडस्पीकर का मुद्दा हो, ऐसा नहीं लग रहा है कि इन सारे मुद्दों में कहीं जो आप मुझे अपना प्लान बता रहे हैं दिल्ली BJP का, शिक्षा को बेहतर करने का, स्वास्थ्य का, ये दब गए हैं? ऐसा महसूस होता है कि जहांगीरपुरी की ही बात हो रही है। जैसे अभी आपने हमसे शिक्षा पे बात की, आपने बताया, लेकिन ये दब दबे महसूस कर रहे हैं ये मुद्दे।
अभी हम लोग एक बहुत बड़ा कैंपेन लेने वाले हैं और दिल्ली सरकार के जो झूठे वादे हैं उनकी पोल खोलने के लिए सारे मुद्दे हमने, वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, पानी हो, परिवहन हो, या फिर झुग्गी झोपड़ी हो, अनऑथराइज कॉलोनी हो, बिजली हो, इन सारे मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच जाने वाले हैं और दिल्ली की Arvind Kejriwal सरकार की नाकामियों की एक चिट्ठा बनाने वाले हैं, उनकी पोल खोलेंगे।
सर, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, thank you.